Kanya राशि, सप्ताह के आरंभ में स्थिति बहुत ही तनावपूर्ण, थकान वाली, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा, कड़वाहट का माहौल रहेगा। इसका प्रभाव आपकी कार्यकुशलता, आत्मविश्वास, स्वास्थ्य पर पड़ेगा। माता की सेहत को लेकर आप चिंतित रहेंगे। आप कठिनाइयां थोड़ा झेलेंगे। कठिनाइयों के बावजूद आपको धैर्य रखना होगा। सप्ताह के मध्य में आप शेयर बाजार, जुआ जैसी चीज़ों में, जोखिमपूर्ण चीज़ों में अच्छी योजना बनाकर, अच्छी प्लानिंग बनाकर कुछ पैसा बना लेंगे। बच्चों के प्रदर्शन से, बच्चों की पढ़ाई से आप खुश रहेंगे। आपके बच्चों की समझदारी अच्छी रहेगी। दिल से जुड़े हुए रिश्ते में प्यार पहले से अधिक बढ़ेगा। प्यार, इश्क, मोहब्बत मजबूत रहेगा। आप परीक्षा प्रतियोगिता में अच्छा करेंगे। कोई मुकदमेबाजी है, कोई लड़ाई झगड़ा है, उसको निपटाने का अनुभव आपके पास होगा या किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह से जल्दी निपटा लेंगे। अप्रत्याशित घटनाओं में अचानक से खर्चे हो सकते हैं, जिसकी वजह से आप परेशान रहेंगे। समय अनुकूल कहा जाएगा 25 और 26 तारीख का, लेकिन तनाव बना रहेगा। घर का माहौल खराब, घर के बाहर का माहौल ठीक। आपके जो प्रतिद्वंदी हैं, जो लोग आपके प्रतिस्पर्धा करते हैं, जो आपके साथ Business में हैं, जो आपके साथ नौकरी में हैं, उनके साथ आप तुलना करेंगे। आप आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। देखा देखी में, देखा देखी में, ईर्ष्या में, द्वेष में स्थिति बिगड़ जाती है। घर में भी आप घर वालों से लड़ेंगे। आपकी बुद्धिमत्ता से आप हर मुश्किल, हर परिस्थिति का सामना कर सकते हैं। अच्छी प्लानिंग से मोटा पैसा कमा सकते हैं। 27 और 28 तारीख को समय सही है। अपनी योग्यता का प्रतिभा आप दिखाकर लोगों को चकित कर देंगे। आपके व्यक्तित्व में विकास होगा। कुछ नए कार्यों की योजना आप बनाएंगे। 29-30 तारीख को नौकरी में आपके बॉस, आपके अधिकारी आपके काम से खुश व संतुष्ट रहेंगे। आपके कामों में कुछ अच्छा होगा, नया होगा। आपके हाथ में कुछ नई पोजीशंस आ सकती हैं, नई आगे बढ़ने के रास्ते आ सकते हैं। आपका यश बढ़ेगा, आपका व्यापार बढ़ेगा, आपकी भागदौड़ बढ़ेगी। तो आपके कुछ काम अधूरे भी छूटेंगे। कहीं आना है, जाना है, काम की वजह से छूट सकता है। अचानक से यात्राएं बढ़ सकती हैं, अचानक से खर्चे बढ़ सकते हैं, अचानक से आपकी भागदौड़ बढ़ सकती है। सप्ताह के अंतिम दिनों में 31 तारीख को समय खराब है, किसी पर विश्वास न करें, हानि होने की संभावना है, खासकर पैसों की।
25 दिसंबर की बात करें तो प्रसन्नतादायक दिन रहेगा। आपके बच्चे आपको शुभ समाचार सुनाएंगे। सफल, सफलता प्राप्ति का दिन है। कोई नया प्रेम संबंध बन सकता है। आप ईमानदारी से आगे बढ़ेंगे। जुआ या सट्टे जैसी चीजों में धन का निवेश सोच समझ कर करेंगे तो कुछ लाभ जरूर होगा। विद्यार्थी पढ़ाई लिखाई में मन लगाएंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। आपकी ऊर्जा बढ़ेगी। नौकरी करने वालों को लाभ होगा। 26 दिसंबर की बात करें तो आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा। पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से कोई यात्रा पर जा सकते हैं। खेल कूद में आप अच्छा करेंगे। 27 दिसंबर की बात करें, संतान की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। अध्ययन कार्यों में व्यस्त रहेंगे। नौकरी के इंटरव्यू में न्यू कमर्स को जो करियर बनाना चाहते हैं उनको सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। परिवार में लड़ाई झगड़े के बाद आप अपने जीवन साथी को मनाने की कोशिश करेंगे। जीवन साथी से धीमे धीमे संबंध सुधरेंगे। 28 दिसंबर की बात करें तो आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा, मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। पारिवारिक और सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। उन्नति होने वाली है, तरक्की होने वाली है। खेल कूद में आप आगे बढ़ने वाले हैं। मान सम्मान पदक जीतने वाले हैं। उनतीस दिसंबर की बात करें तो परिवार के साथ घूमने फिरने में वक्त बीतेगा। जरूरतों को पूरा करने में पैसा खर्च होगा। विवाह के प्रस्ताव कुंवारों को मिल सकते हैं। प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। जीवन साथी को कोई उपहार दे सकते हैं। आपका संबंध अच्छा रहेगा। कोई कोई गुप्त रोग अगर आपको है तो वो ठीक हो सकता है। कुल मिलाकर सभी प्रकार के सुख साधन आपको मिल जाएंगे। तीस दिसंबर की बात करें तो आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। निश्चित रूप से आपके प्यार इश्क मोहब्बत में बढ़ोतरी होगी। आज थोड़ा रोमांटिक मूड में रहेंगे। पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी। व्यापारियों का व्यापार अच्छा चलेगा। साथ साथ जमा पूंजी बढ़ाने के लिए दिन अच्छा है। शेयर मार्केट में निवेश कर सकते हैं, लेकिन बहुत सोच समझ कर। खाने पीने के मामले में सावधान रहें। शराब नशे से दूर रहें, मांसाहार से दूर रहें, किसी महिला को न सताएं और महिलाओं से अच्छा व्यवहार रखें। इकतीस दिसंबर की बात करें तो बहुत दिनों से रुके हुए धन को प्राप्त कर पाएंगे। सट्टेबाजी में निवेश करने के लिए समय शुभ है। आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जरूरतमंद लोगों की सहायता करें। गाड़ी वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। कोई दुर्घटना घटित हो सकती है। भावुकतावश कोई निर्णय ना लें। आपके आपके बच्चों आपको आपके बच्चों का सहयोग मिलेगा। आपके बच्चों का करियर बनने के लिए यह सप्ताह बहुत अच्छा है। जाते जाते यह साल आपको निराश नहीं करेगा।
आपके लिए 80 परसेंट शुभ परिणाम है, चार नंबर लकी रहेगा और आप उम्मीद कर सकते हैं इस सप्ताह में कुछ अच्छा धन कमाने की, लेकिन सोच समझ कर। अब बात करते हैं उन उपायों की जिससे हमें कुछ अतिरिक्त लाभ मिल सकता है। अब बात आती है उपायों की। देखिए, उपायों में आप हनुमान जी की उपासना करिए, भगवान शिव की उपासना करिए, आपके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। आने वाला साल 2023 केतु का साल है, तो अभी से तैयारी कर लेते हैं आने वाले साल की अच्छा बनाने के लिए। सबसे पहले तो तीन नियम आप मान लीजिए। पहला नियम है कि धार्मिक बने रहना है। आप जिस भी धर्म को फॉलो करते हैं उस धर्म को मानना है सही तरीके से। दूसरा नियम है कि धर्म स्थान पर जाएंगे वक्त वक्त पर, वहाँ पर जाकर सेवा करेंगे। सेवा क्या होती है? जैसे मंदिर है, गुरुद्वारा है, वहाँ पे साफ सफाई करना, वहाँ पे झाड़ू पोछा लगाना, जो लोग आ जा रहे हैं उनकी लाइन ठीक से लगवाना, लंगर बंटवाना, लोगों जो लंगर खाते हैं उसमें मदद करना, रोटी बनाने में, सब्जी बनाने में, लोगों के जूठी प्लेटें साफ करना, लोगों के जूठे पत्थर उठा के कूड़ेदान में फेंकना, लोगों जो जूते पहन कर आते हैं, गंदे जूते होते हैं, उनको साफ करना, ये सेवा है। लोगों को पानी पिलाना, ये सेवा है। इस प्रकार से अनेक सेवाएं होती हैं, ऐसी सेवा आप करिए तो इससे आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। और कुत्ते की सेवा करिए, कुत्तों को खाना दीजिए, कुत्तों के जो हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पे कुछ धनराशि दान दीजिए, ये सब करिए, आपको और अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे। तो ये उपाय जो है नए साल को आपको और बेहतर बनाएंगे और साल भर करते रहिए। और इस सप्ताह को बेहतर बनाने के लिए हनुमान चालीसा पढ़ें और इसके साथ साथ आप क्या करें, आ, शिव जी का ध्यान करें। ऐसा करना शुभ रहेगा और नया साल आपके लिए खूब खुशियों भरा हो, ऐसी उम्मीद करते हैं हम। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें ज़रूर फॉलो करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।